नश्कार दोस्तों ये वीडियो एडिटोरियल कंपाइलेशन फॉर मेंस का पार्ट है आप पेपर वाइस और टोपिक वाइस एडिटोरियल के आर्टिकल्स की वीडियो को देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके डिसकसन स्टार्ट करने से पहले थोडिशी इंफोरमेशन कोर्स कर सकते हो onlyis.sales.gmail.com पर चलिए डिसकसन स्टार्ट करते हैं इस टार्ट करते हैं अप जीएस पेपर 3 के इस टोपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो क्या कंटेस्ट है देखो आर्बियाए के दवरम एक पैनल का घठन किया गया था रेकमेंडेशन देने के लिए ताकि डिसकस किया था उसको हम रिवाइस कर लेते हैं MSME सेक्टर से समधित वो आर्टकल हैं पहले हम थोड़ा बैक्ग्राउंड डिसकस करते हैं देखो जब हमारे देश आजाद हुआ था आजादी के बाद शुरुआती कुछ सालों में सरकार के दवरा या तो एग्रिकल्चर प के लिए सरकार ने क्या किया बहार से जो चीजे इंपोर्ट की जाती थी जो गूड़् इंपोर्ट किये जाते थे उस-पर टैρι्फ को इंक्रीज कर दिया ताकि Indians MRME के दवरां जो प्रडेक्ट्स produce किये जाते हैं जिन products की manufacturing होती हैं उनको बहार से import होने वाले goods से competition का सामना ना करना पड़ें लेकिन 1991 में LPG reforms लाई जाते हैं यानि विविन सेक्टर्स में FDI को allow कर दिया गया तो उस समय इंडिया में काफी investment आई ऐसी companies आई जो उनी products को manufacture करने लगी जिनको आम तोर पे MSME के द्वरा manufacture किया जाता था इवन पहले दूसरे देशों से जो products को import किया जाता था टैरिफ बहुत ज़दा होता था टैरिफ भी बहुत कम हो गया तो दूसरे देशों से बहुत ज़्यदा प्रोडेक्ट्स इंपोर्ट किये जाने लगे और वो भी बहुत सस्ते, तो सोच के देखिए, MSME सेक्टर जो पहले प्रोटेक्टिड था, कोई कंप्रेटिशन नहीं, बहुत ज़्यदा इनेफिशेंट हो चुका था, पुरानी सरकार को realize होने लगा, कि देखो, MSME सेक्टर तो बहुत ज़्यदा important है, क्योंकि आज के समय में, यह ऐसा सेक्टर है, जो सबसे ज़्यदा job creation में अपना contribution दे सकता है, तो धीरे धीरे सरकार के द्वरा, MSME सेक्टर पे ध्यान दिया जाने लगा, यह definition है, कौन सी enterprises, micro है, कौन से small है, कौन सी medium है, अभी देखो, इस definition को change करने के लिए, एक bill present क्या गया है, पार्लियमेंट में, अगर वो bill pass हो जाता है, तो definition change हो जाएगी, वो bill भी हम discuss करेंगे, लेकिन अभी की definition है, वो इस परकार से है, अगर किसी उध्धोग में, plant में और machinery में investment 25 लाग से कम होती है, तो वो enterprise कहलाएगी micro enterprise, और अगर किसी enterprise में, plants में और machinery में investment 25 लाग से 5 करोड के बीच होती है, तो वो उध्धोग आएगा small enterprises की category में, और सबसे last में, अगर किसी उध्धोग में investment 5 करोड से 10 करोड के बीच में होती है, तो वो उध्धोग आएगा medium enterprises की category में, ये जो definition है, वो goods के लिए है, services के लिए अलग से definition है, एक बात फिर से repeat करता हूँ, अभी ये definition है, MSME Development Act 2006 के according, लेकिन इस definition को change करने के लिए bill Parliament में आया है, जिसे अभी हम discuss करेंगे 3-4 मिनिट के बाद, कुछ facts पहले MSME sector के बारे में discuss करते हैं, GDP में contribution MSME sector का है 37.5%, export में share है 40%, अभी 11 करोड लोगों को रोजगार दिया जाता है, MSME sector के दवारा, 5 क्रोड enterprises काम कर रही है, 7000 से ज़्यादा different products manufacture किया जाते हैं, produce किया जाते हैं, labor intensive है, इसलिए तो कहा जाता है, सबसे last में देखिए, agriculture sector के बार, MSME sector जो है, वो सबसे ज़्यादा opportunities present करता है employment के लिए, और MSME sector पे अगर ध्यान दिया जाता है, तो industrial development आ सकती है, role areas में भी, gramming इलाकों में, जो traditional skills हैं, उनको use किया जा सकता है, local resources को use किया जा सकता है, resources को mobilize भी किया जा सकता है, और products के export को boost भी किया जा सकता है, तो ये हमने कुछ facts discuss किये MSME sector के बारे में, अब हम discuss करते हैं, MSME sector को किस परकार की problems का सामना करना of educate and timely banking finance, देखो MSME sector को अपने business expand करने के लिए, या फिर किसी person को MSME sector में enterprise establish करने के लिए finance के आप सकता होती है, लेकिन MSME sector में जो industries आती हैं, उनको पैसा आसानी से नहीं मिल पाता, loan आसानी से नहीं मिल पाता, दूसरा market knowledge, काफी बार ऐसा देखा जाता है, कि MSME sector में जो enterprises हैं, उनको market की ठीक से knowledge नहीं होती, कि market में trend क्या चल रहा है, उनके द्वारा जो products की manufacturing चल रही है, उन products में किस परकार का बदलाव आउशक है, कहां पे इन products की विक्री जादा हो सकती है, तो ये जो knowledge है, वो उपलब्द करवाना ज़रूरी है, MSME sector को कौन से ऐसे products हैं, जो आप ब back of basic infrastructure, अगर देखो, ग्रामीन इलाकों में कोई MSME establish की जाती है, वहां पे तो काफी बार ऐसा भी देखा जाता है, कि बुन्यादी सुईधाएं, जो basic infrastructure है, उसका भी अभाव, बिजली नहीं आती, पूरे समय, रोल सही नहीं है, तो ये जो चीजें है, वो भी एक परकार से बादा का का काम करती है, MSME जो सेक्टर है, वो आगे नहीं बढ़ पाता, तीसरी चीज, non availability of suitable technology, MSME सेक्टर में जो टेक्नोजी है, वो trend के हिसाब से आगे नहीं बढ़ पाती, marketing में देख लीजिए, production में देख लीजिए, किसी भी चीज में देख लीजिए, technology जो है, वो समय क अनुसार latest नहीं यूज की जाती, वैसे marketing के point को इससे link कीजिए, आज digitalization का जमाना है, फिर भी पुराने तरीके अपनाए जाते हैं marketing के लिए, तो ये जो तरीके हैं, वो inefficient हो जाते हैं, इसलिए ना सिरफ production में, बलकि marketing में भी latest technology को यूज के जाने की आउशकता है, low production capacity, दो क्रोड प्रोडेक्ट को बनाएंगी, और MSME जो हैं, वो एक साथ एक लाख प्रोडेक्ट को बनाएंगी, तो definitely जो बड़ी companies हैं, उनको मुनाफ़ा होता है, तो low production capacity से भी घाटा होता है MSME को, ये भी एक problem है, ये एक challenge है, next point है labor loss, वैसे रेखो, सरकार के दवारा काफी सामना करना पड़ता है, और सबसे last point है, non availability of skilled labor at affordable cost, affordable cost पे जो skilled labor है, वो उपलब नहीं हो पाती, MSME को ये भी एक challenge है, तो ये हमने problems की बात की, challenges की बात की, अब हम discuss करेंगे, सरकार के दवारा क्या किया जा रहा है, इन problems को adders करने के लिए, सरकार के दवारा देखो, बहुत सा उठाए गए है, National Manufacturing Competitiveness Program, इस program का मकसद ये था, कि जो competitiveness है, MSME सेक्टर की, उसे enhance करना, कैसे, better space utilization, scientific inventory management, improved process flows, उसके बाद reduced engineering time, तो ये थोई technical terms है, space कम से कम use किया जाए, MSME के दवारा, जो inventory है, यानि जो समान है, उसको अच्छे से scientific धंग से manage किया जाए, आप सिधा लिख सक नैशनल Manufacturing Competitiveness Program, क्योंकि एक point नहीं है, बहुत सारे points है, सरकार के दवारा क्या कुछ किया जा रहा है, credit guarantee scheme सरकार के दवारा चलाए गई है, credit linked capital subsidy scheme, MSME, cluster development program, PM employment generation program, marketing development assistance scheme, promotion of ICT in MSME, उसके बाद technology and quality upgradation, building awareness for IPR, मतलब intellectual property rights in MSME, उसके बाद public procurement policy 2012, labor reforms जैसे introduction of सरम, सुईधा पोर्टल, मुद्रा scheme, उद्योग अधार memorandum, aspire scheme, सफूर्ती scheme, stand up India और start up India भी, देखो ये steps जो हमने discuss किये, कई तो अपने आप में काफी बड़ी-बड़ी schemes है, इन में से कुछ को आप जरूर याद रखिएगा, और mains के answer में जर इसके ठीक है, लेकिन ये हमें पता होना चाहिए, कि सरकार क्या कर रही है, सरकार के द्वरा जो steps उठाय जा रही है, वो भी हमें पता होने चाहिए, अब हम discuss करते हैं, जो recent में bill लाया गया है, पार्लियमेंट में, ये bill MSME की definition को change करने के लिए है, अभी definition क्या है, वो हमने article क ये शुरुवात में discuss की थी, अगर ये bill पारित हो जाता है, तो नई definition MSME की इस पर कहां से होगी, एक important बात यहां पर ध्यान देने योग गया है, अभी जेखो, MSME की definition है, वो investment के अधार पर है, याद होगा, शुरुवात में जो हमने definition discuss की थी, उसके अनुसार यहां पर investment, plants और machinery में 25 लाग से नीचे है, तो micro enterprises, ये definition हमने discuss की थी, इस definition में investment को देखा जाता था, लेकिन अगर नया बिल पारित हो जाता है, जिसका नाम है MSME Development Amendment Bill 2018, तो investment को नहीं देखा जाएगा, turnover को देखा जाएगा, turnover का मतलब है, annual sales की value, माल लिजे, 20 रुपे के 1000 कमपनी का हुआ, 20,000, समझ गे, total कितने रुपे की sales हुई है, एक साल में, और financial year में, वो कहलाता है, उस company का turnover, तो उसके अधार पर MSME को categorize किया जाएगा, तो सबसे पहले category है, micro enterprises की, अगर देखो, किसी उध्योग का, जो annual turnover है, वो 5 क्रोड़ से कम है, तो वो उध्योग आए आएगा, micro enterprises की category में, और अगर किसी उध्योग का, annual turnover, 5 क्रोड़ से 75 क्रोड़ के बीच है, तो वो उध्योग आएगा, small enterprise की category में, और अगर किसी enterprise का, यानि उध्योग का, annual turnover, 75 क्रोड़ से 250 क्रोड़ के बीच है, तो वो उध्योग आएगा, medium enterprise की category में, तो ये नई definition होगी, अगर बिल पारित हो जाता है, तो अब आप मुझे एक बात बताईए, कि इस बिल के पारित होने से और क्या फाइदे हो सकते हैं, कुछ फाइदे देखो हम डिस्कस करते हैं, एक तो verification आसान हो जाएगा GST से, अगर एक साल में sales को देखा जाता है, मतलब turnover देखा जाता है, और उसके अधार पर MSME को categorize किया जाता है, तो GST की साहिता से verify करना आसान हो जाएगा, दूसरा, पहले बहुत बार ऐसा देखने को मिलता था, कि कोई pharmaceutical company है, या फिर कुछ ऐसी industries हैं, जहां पर minimum scale पर production करने के लिए भी investment बहुत ज़्यादा चाहिए होती है, तो सोचके देखिए minimum scale पर production है, लेकिन investment ज़्यादा चाहिए, तो वो company MSME के दाइरे से बाहर हो जाती थी, और MSME को जो फाइदे सरकार के दोरा पुंचाए जाते हैं, वो company उन फाइदों को avail नहीं कर पाती थी, अब ऐसा नहीं होगा, annual sale देखी जाएगी, investment नहीं देखी जाएगी, last में तो simple सा point है, कि इस bill के पाइद होने से, कुछ sectors में, जो MSME है, वहाँ पर efficiency आएगी, और MSME अपने potential तक पहुंच केंगी, सब कुछ हमने discuss कर लिया, अब कुछ suggestions कर लेते हैं, काफी बार UPSC, MSME के बारे में questions पूछने के बाद, suggestion पूछ लेती हैं, कि आप बताइए, क्या suggest करते हो, कि कैसे MSME सेक्टर में और ज़्यादा efficiency लाई जा सकती है, growth को increase किया जा सकता है, तो सबसे पहला suggestion, tax reforms, tax incentive डिये जाएं, ताकि जो MSME हैं, वो बड़ी companies का मुकाबला कर सकें, उसके बाद promote R&D, research and development पे focus किया जाएं, तीसे नमबर पे e-commerce and marketing, MSME के जो products हैं, वो भी e-commerce websites की साहिता से बेचे जासकें, इस दिशा में भी काम करने के आऊशकता है, ताकि better marketing हो सके MSME के products की, और सबसे last में, linkage होना चाहिए, skill development का MSME की जूरतों के साथ, यानि MSME में जिस परकार की skills चाहिए, उस परकार की skills available होनी चाहिए, market में government को ये ensure करना ज़रूरी है, तो ये suggestions आप लिख स सकते हो, तो इस परकार से MSME से समदिद important article को revise करने के बाद, अब हम जानते हैं, RBI के panel की recommendations के बारे में, सबसे पहली recommendation RBI के panel के दवारा ये दे जाती है, देखो MSME के लिए जो act है, वो 2000 से में आया था, अब ये act बहुत जड़ा पुराना हो चुका है, MSME की नई definition, turnover based होनी चा तीसरी recommendation RBI panel की ये है, CIDB, यानि Small Industries Development Bank of India, इसके role को reform कर दिया जाए, CIDB को engage करना चाहिए, state governments के साथ, ताकि MSME की development हो सके, और CIDB को धिरे धिरे देखो, MSME के लिए market maker का role भी अपना लेना चाहिए, तीसरी recommendation, अभी देखो, लोन दिया जाता है, MSME को 59 मिनट्स में 1 क्रोड तक का, इस limit को increase कर दिया जाए, 5 क्रोड तक का लोन दिया जाए, MSME को, next recommendation, funding for MSME से समदित है, government sponsored fund of funds जो है 10,000 क्रोड का, ये देखो, उन venture capitalist या फिर private equity firms को support करें, जो MSME सेक्टर में invest करती हैं, इसके अलावा, 5,000 क्रोड का distressed asset fund, ये जो fund है, RBI schemes के साथ मिल के काम करें, या फिर जो bank led NPA revival solutions है, MSME के लिए, उस से synchronization में काम करें, ताकि वो MSME जो फिलाल घाटे में चल रही हैं, या फिर bankrupt होने की कगार पर हैं, अपना loan नहीं लुटा पा रही हैं, उनको या तो revive किया जाए, जा फिर उनका कोई ना कोई solution निकाला जाएं, पांच्वी recommendation, national board for MSMEs अभी काम कर रहा है, यही body काम करती रहे, MSMEs समन्दीर जो schemes हैं, या फिर policies हैं, उनकी implementation की monitoring के लिए, next recommendation, convergence of government schemes, अभी देखो काफी ministries ने अलग लग schemes चला के रखी हैं, MSMEs के लिए, ये नीती सही नहीं हैं, जो ministry of MSME हैं, ये nodal ministry होनी चाहिए, MSME सेक्टर में intervention के लिए, तो इस परकार से convergence आएगा, MSME सेक्टर में, जो भी schemes government के द्वरा चलाई जा रही हैं, next recommendation, exit policy for MSMEs, देखो अगर MSMEs default होने की कगार पर आ जाती हैं, या फिर default हो भी जाती हैं, तो जल्द से जल्द उनका case solve होना चाहिए, इससे फाइदा क्या होगा, lenders उनको भी satisfaction रहेगी, वो invest कर सकेंगे MSMEs में, insolvency code या फिर dedicated जो legislation हैं, उसमें भी provision होना चाहिए, MSMEs के लिए out of court assistance का, आठवी recommendation ये दी जाती है, collateral free limit, collateral का मतलब होता है, कोई चीज हम गिर्वी रखते हैं, उसके बदले में loan लेते हैं, तो बिना कोई चीज गिर्वी रखे, MSMEs को 20 लाग तक का loan मिल जाए, ऐसा प्राबधान करना चाहिए, और मुद्रा scheme के अंतरगत, जो loan limit है, उसे भी बदल दिया जाए, अभी फिलाल 10 लाग है, उसे 20 लाग मना दिया जाए, 9th recommendation ये है, landing to MSMEs under TSL, देखो कुछ banks ऐसे हैं, जिनको specialization प्राप्त है MSMEs lending में, मतलब वो ज़्यादा loan देते हैं MSMEs को, लेकिन देखो, एक obligation banks को ये भी होती है, कि public sector lending के अंतरगत, उनको कुछ न कुछ लोन देना पड़ता है, agriculture sector में, अब देखो, वो banks ये कहते हैं, कि हम agriculture sector में लोन नहीं देना चाहतें, public sector lending के अंतरगत, तो उनको छूट दे दी जाएं, लेकिन इस सर्थ पर, कि वो 50% loan दे, SMEs को, SMEs मतलब small medium enterprises, समझ रहो, यानि वो banks जिनको MSMEs में specialization प्राप्त है, MSMEs को loan देने में, अगर वो public sector lending norms के तहत, agriculture sector में loan नहीं देना चाहतें, तो उनको waiver दे दो, लेकिन इस सर्थ पर, कि वो 50% loan दे, SMEs को, यानि small medium enterprises को, दसफी recommendation ये है, मुद्रा का जो role है, उसे भी reimagine किया जाए, हमें ये भी assess करने के आप सकता है, rational क्या है, मुद्रा जो है, वो CIDB के, subsidiary के तोर पे काम कर रहा है, ग्यारवी recommendation ये दी जाती है, technology का role काफ़ ज़ादा बड़ा है, especially digital platforms आजकल हर जगाँ है, तो panel ने ये recommend किया है, technology facilitated solutions का इस्तिमाल किया जाए, उन problems को solve करने के लिए, जो फिलाल तंग करती है, MSME sector को, बारवा recommendation ये दिया जाता है, RVE के panel के दवरा, काफी बार देखो corporate groups या बड़ी जो companies होती है, वो MSME से चीजों को procure कर लेती है, लेकिन पैसा नहीं देती जल्दी से, payment काफी delay करती है, अब देखो MSME के पांस इतना पैसा नहीं होता न, कि वो survive कर सके, लंबे समय तक उनकी payment ना आए, तो इससे ये बहुत बड़ी problem है, जिसका सामना MSME सेक्टर को करना पड़ता है, तो एक suggestion RVE के panel ने ये दिया है, कि अगर जो payment delay होती है, MSME सेक्टर की, तो उस invoice को एक information utility के पांस भेज दिया जाए, और सभी जो stakeholders हैं, उस information utility को access कर सके, तो सरम आएगी, वो corporate groups जो जान बूच के पैसा delay करते हैं MSME, enterprises को, वो अब जल्दी पैसा देने लगेंगे MSME को, क्योंकि उनको पता है कि हमारी जो information है, invoice है, वो information utility के पांस भेज दी जाएगी, और हमारी insult हो जाएगी, तो वो अपना पैसा, अपनी payment time से करेंगे MSME को, तो बारवी recommendation ये दी गई है, इसके बाद तेरवी recommendation ये दी गई है, अभी जो government e-marketplace है, उसको integrate कर दिया जाए, trade receivable discounting system से, चोधवी recommendation ये दी गई है, banks से अवान क्या गया है, कि आप cash flow based landing system को अपनाए, ताकि liquidity की कोई कमी ना आए MSME के पास, तो last में एक बात ये बोली जाती है, central government को और RBI को मिल के काम करना चाहिए, ताकि ये जो recommendations दी गई है, इन्हें अमली जमा पनाए जासके, और MSME का जो रोल है हमार देश की GDP में, वो और enhance हो, और हमार देश की economy, अपने economic potential को achieve करें, अब question देख लीजिए, जो आपको attempt करना है, MSME contribution to the Indian economy is very significant, MSME का, यानि, micro, small and medium enterprises का, Indian economy में contribution बहुत ज़्यदा significant है, जो important facts हमने, शुरुआत में, आर्टिकल में डिसकस किया थे, इस line को थोड़ा explain करने के लिए, दो-तीन line लिखने के लिए, आप उन facts सा इस्तमाल कर सकते हों, उसके बाद critically analyze major challenges faced by micro, small and medium enterprises, तो आपको challenges जो हैं, उनके बारे में critically analyze करना है, उसके बाद ये बताना है, what steps have been taken by government, यानि सिधा-सिधा ये बताना है, government के दरा क्या steps उठाए गए हैं, ताकि MSME sector में growth को boost किया जासके, 250 words में आपको इस question का answer देना है, तो इस discussion में फिलाल इतना ही है, thank you, thank you very much for discussion.